Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को आपके सामने टॉपिक वाइज प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 42 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे MCQs क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं, उसको भी आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला के तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा के आधार को इसके द्वारा मजबूत बनाया जाता है। वैज्ञानिक तथ्य, सांस्कृतिक परंपराएं, सामाजिक रीति रिवाज, दार्शनिक धारणाएं। किसके द्वारा शारीरिक शिक्षा के आधार को मजबूत बनाया जा सकता है दोस्तों? तो वैज्ञानिक तथ्यों के द्वारा। Option number A correct answer है। दोस्तों, शारीरिक शिक्षा का आधार वर्तमान समय में कई वैज्ञानिक या रिपोर्टों के प्रकाशित होने के बाद बहुत मजबूत होकर उभरा है। ऐसी तमाम रिपोर्टों में कहा गया है कि प्रतिदिन की शारीरिक कसरत यानी एक्सरसाइज से व्यक्ति में सहन क्षमता यानी एंड्योरेंस और स्वस्थ हड्डियां, मजबूत पेशियों का विकास होता है। अब इस बात के निर्विवाद रूप से वैज्ञानिक आधार हैं कि शारीरिक क्रियाकलाप की मात्रा बढ़ाकर वजन घटाना, चिंता में कमी, कमी आना और उत्साह या उल्लास में वृद्धि होना संभव है। इस बात के ठोस वैज्ञानिक प्रमाण भी प्राप्त हुए हैं कि अच्छे व्यायाम से उच्च रक्तचाप तथा कोलेस्ट्रॉल की समस्या से निजात पाया जा सकता है। तो दोस्तों, ये सब वैज्ञानिक खोजों के कारण ही हो गया, संभव हो पाया है। इसलिए शारीरिक शिक्षा के आधार को मजबूत किया जा सकता है वैज्ञानिक तथ्यों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वास्थ्य शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति तथा समूह सीखते हैं। क्या सीखते हैं? तो इसमें option number B correct answer होगा, स्वास्थ्य को बढ़ावा देने, बनाए रखने तथा पुनः स्थापित करने के लिए सीखते हैं। यह एक ऐसी विधा है दोस्तों जिससे व्यक्ति अपनी शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का ज्ञान प्राप्त करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यायाम के दौरान अधिकतम संभव उपापचय दर क्या होता है? दोस्तों यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कि लगभग आधे से कम हो जाएगा यदि हीमोग्लोबिन स्तर आधे से गिर जाता है। कहने का तात्पर्य है कि व्यायाम के दौरान जो हमारी अधिकतम संभव उपापचय दर यानी मेटाबॉलिक रेट होता है वह आधे से, लगभग आधे से कम हो जाता है यदि हीमोग्लोबिन स्तर आधे से गिर जाता है। यानी यदि आपका हीमोग्लोबिन स्तर आधे से कम हो जाता है तो आपका उपापचय दर भी, व्यायाम के दौरान आपका उपापचय दर यानी मेटाबॉलिक रेट भी लगभग आधे से कम हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों हमारे शरीर में जो भोजन हम लेते हैं उसको ऊर्जा में कन्वर्ट जो करता है हीमोग्लोबिन ही करता है कोशिकीय श्वसन द्वारा। वो होता है आपका ऊर्जा कहाँ बनता है तो माइटोकॉन्ड्रिया बनाता है, इसलिए उसको ऊर्जा का पावर हाउस बोला जाता है। तो दोस्तों जब हीमोग्लोबिन जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है हमारे शरीर में सभी जगह ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है? हीमोग्लोबिन करता है। जब हीमोग्लोबिन का स्तर आधे से घट जाएगा तो मेटाबॉलिक रेट भी घट जाएगा, ठीक है। अब तो मेटाबॉलिक रेट भी घट जाएगा। जब हीमोग्लोबिन होगा ही नहीं, ऑक्सीजन का परिवहन होगा ही नहीं, तो उपापचय दर कैसे संभव होगा? नहीं होगा ना। तो जितना हीमोग्लोबिन का स्तर होगा उतना मेटाबॉलिक रेट भी होगा, ठीक है। तो यदि हीमोग्लोबिन का स्तर आधे से गिर जाता है तो मेटाबॉलिक रेट भी आधा हो जाएगा, आधे से कम हो जाएगा। दोस्तों ज्ञातव्य है कि सामान्यतः एक स्वस्थ मनुष्य में हीमोग्लोबिन की मात्रा औसतन 15 ग्राम प्रति 100 एम एल पर होती है। यानी प्रति 100 एम एल रुधिर में कितना हीमोग्लोबिन होता है? 15 ग्राम। और 1 ग्राम हीमोग्लोबिन लगभग कितना ऑक्सीजन को बांधे रखती है? 1.34, ठीक है, 1.34 एम एल 1 ग्राम हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को बाधा रहता है, ठीक है। 1 ग्राम हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन को बाधा रहता है? 1.34। तो इस प्रकार 15 ग्राम यानी 100 एम एल रक्त में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है। तो 100 एम एल रुधिर की हीमोग्लोबिन में लगभग कितना ऑक्सीजन बंधा रहता है? 20 एम एल। और कितना हीमोग्लोबिन रहता है? 15 ग्राम, ठीक है। ये आपको जानना वेरी इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने एक्सप्लेन किया दोस्तों। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य तल्य शरीर को बांटता है। यहाँ हिंदी में मध्य तल, तल्य लिखा है दोस्तों, आप इंग्लिश वर्जन ध्यान में दीजिएगा, क्योंकि मध्य तल्य, यहाँ पे मध्य तल्य का मतलब है सेजिटल प्लेन। जैसा कि दोस्तों आप प्लेन एंड एक्सिस दोनों पढ़े होंगे, इस पर वीडियो मैंने बनाया है, किनसियोलॉजी के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। तो सेज प्लेन जो होता है तीन प्रकार का होता है, सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे मध्य तल्य शरीर को बांटता है, मध्य तल्य यहाँ पे यानी सेजिटल प्लेन शरीर को बांटता है। तो दोस्तों प्लेन तीन प्रकार के होते हैं, सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल। सेजिटल को लेटरल या मेडियल प्लेन कहते हैं, फ्रंटल को क्रो, क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन भी कहते हैं, एंड हॉरिजॉन्टल को ट्रांसवर्स प्लेन भी कहा जाता है। और जो सेजिटल होता है हमारे शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है, और जो गति होती है आगे पीछे होती है, यानी कि फ्लेक्शन एक्सटेंशन गति होती है। और जो फ्रंटल प्लेन होता है वो शरीर को आगे पीछे बांटता है और गति दाएं बाएं यानी कि एबडक्शन एडक्शन होती है। एंड जो हॉरिजॉन्टल होता है, ट्रांसवर्स प्लेन होता है, वह शरीर को ऊपर नीचे बांटता है और इसमें गति जो होती है सभी रोटेशनल चक्रीय गति यानी घूर्णन चक्रीय गति होती है, जैसे depression, retraction, protraction, supination, pronation, inward outward rotation, circumduction, ये सभी गतियां होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है मध्य तल शरीर को बांटता है यानी सेजिटल प्लेन बांटता है, तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा दोस्तों? सेजिटल प्लेन शरीर को किसमें बांटता है? दाएं और बाएं हिस्से में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परीक्षण की वैधता यानी वैलिडिटी किसके द्वारा निर्धारित होती है दोस्तों? जैसे कि अच्छे परीक्षण के क्राइटेरिया के बारे में मैंने वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख लेंगे। तो अच्छे परीक्षण के क्राइटेरिया में आते हैं आपका reliability, validity, objectivity and norms standard. तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि किसी परीक्षण की वैधता वैलिडिटी किसके द्वारा निर्धारित होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों कि परीक्षण को उसी से मिलते जुलते परीक्षण से संबंध करके हम देखेंगे कि वैलिडिटी में क्या देखा जाता है दोस्तों, कि जिस परीक्षण को हम जिस उद्देश्य से बनाए हैं क्या वो वही चीज माप रहा है? अगर वही चीज मापेगा तो उसकी वैलिडिटी अच्छी मानी जाएगी।
तो परीक्षण को उसी से मिलते जुलते एक पुराना परीक्षण ले लेंगे, एक नया परीक्षण ले लेंगे टेस्ट करने के लिए। तो पुराने, नया, पुराने वालों को टेस्ट करेंगे, फिर नया वालों को टेस्ट करेंगे उसी प्रकार के परीक्षण में, तो दोनों समान रहेगा। तो दोनों को परीक्षण को उसी से मिलते जुलते परीक्षण से संबद्ध करके देखेंगे तो आपका वैलिडिटी सही माना जाएगा। यानी कि परीक्षा की वैधता से तात्पर्य है कि परीक्षण की उस क्षमता से होता है जिससे वह कार्य विशेष या गुण विशेष का मापन करता है, यानी जिसके लिए वह बनाया गया है क्या वही चीज माप रहा है, ठीक है, यानी ये पर्पज क्या है, पर्पज को मापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से क्या अच्छे परीक्षण का मानदंड नहीं है? तो दोस्तों अच्छे परीक्षण के मानदंड में क्या आता है? Reliability, validity, objectivity, norms and standard. तो इसमें से आपका वस्तुनिष्ठता यानी ऑब्जेक्टिविटी, विश्वसनीयता यानी रिलायबिलिटी, वैधता यानी वैलिडिटी, ये तीनों के तीनों अच्छे परीक्षण के मानदंड हैं, जबकि व्यक्तिपरकता यानी कि सब्जेक्टिविटी यहाँ पे अच्छे परीक्षण का मानदंड नहीं है। ऑप्शन नंबर ई भी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा घटक परीक्षण की वस्तुनिष्ठता को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों यहाँ पे निर्णय की कसौटी की निष्पादित करने वाले का क्रम की परीक्षण की अवधि की मापने की प्रक्रिया का पर्यवेक्षण। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि कौन सा घटक वस्तुनिष्ठता को प्रभावित नहीं करता है, तो निर्णय की कसौटी, निष्पादित करने वाले का क्रम, मापने की प्रक्रिया का पर्यवेक्षण, ये तीनों वस्तुनिष्ठता को प्रभावित करता है, जबकि परीक्षण की अवधि वस्तुनिष्ठता यानी ऑब्जेक्टिविटी को प्रभावित नहीं करता है। Option number C correct answer. Next question है, परीक्षण का प्रयोजन यानी पर्पज किसके माध्यम से मापा जाता है? तो प्रयोजन किसके द्वारा मापा जाता है दोस्तों, यानी उद्देश्य, तो वैधता से मापा जाता है। यहाँ पे वैधता यानी validity option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने रीजनल समिति द्वारा National Council of Teacher Education कार्य करता है? National Council of Teacher Education यानी एनसीटीई, ठीक है, NCTE National Council of Teacher Education कितने रीजनल समिति द्वारा कार्य करता है? तो यह चार रीजनल समितियों द्वारा कार्य करता है। Option number B correct answer.
दोस्तों, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी National Council of Teacher Education NCTE, ये भारत सरकार की एक संस्था है। इसकी स्थापना राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना किया गया था। एनसीटीई की स्थापना कब की गई? 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में। इसका उत्तरदायित्व भारतीय शिक्षा प्रणाली की मानक प्रक्रियाओं एवं धाराओं की स्थापना करना, उसका निरीक्षण करना है। इसकी चार क्षेत्रीय समितियां हैं, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सी संवैधानिक संस्था शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण को संचालित करती है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा काउंसिल यानी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई। ठीक है, National Council of Teacher Education NCTE, option number D यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका गठन कब हुआ था दोस्तों? 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल जगत में आधिकारिक विशेषज्ञता के प्रविष्ट होने के फलस्वरूप खेल प्रशिक्षण को बनाए जाने पर अपेक्षाकृत अधिक जोर दिया जा रहा है। तो खेल प्रशिक्षण को आधिकारिक विशेषज्ञता के प्रविष्ट होने पर खेल प्रशिक्षण को कैसा बनाए जाने पर अपेक्षाकृत अधिक जोर दिया जा रहा है दोस्तों? खेल परक की स्थिति परक की लक्ष्य परक की प्रतिस्पर्धा परक। तो दोस्तों खेल प्रशिक्षण को खेल परक यानी खेल के अनुसार ही बनाया जाएगा तो भी तो इफेक्टिव होगा। तो यहाँ पे option number A correct answer हो जाएगा, खेल परक यानी स्पोर्ट्स स्पेसिफिक बनाए जाने पर अपेक्षाकृत अधिक जोर दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा यानी Physical education के कार्यक्षेत्र में शामिल है। क्या शामिल है? स्वास्थ्य शिक्षा, खेलकूद गतिविधियां, कैंप डालना और नेतृत्व करना, निरा उपयुक्त सभी। जैसा कि आप सबको पता होगा, उपयुक्त सभी, ये सभी क्रियाएं Physical education कार्यक्षेत्र में आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वास्थ्य शिक्षा किससे संबंधित है? तो इसमें option number A, option number A correct हो जाएगा, स्वास्थ्य की उन्नति, अनुरक्षण और पुनः स्थापन से। ठीक है, स्वास्थ्य की उन्नति, अनुरक्षण और पुनः स्थापन से संबंधित है स्वास्थ्य शिक्षा। ठीक है, नेक्स्ट है, व्यक्ति के बहुमुखी विकास में शामिल है।
शारीरिक और मानसिक विकास, सामाजिक और भावनात्मक विकास, नैतिक और आध्यात्मिक विकास, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों बहुमुखी विकास में ये सभी आ जाएंगे, तो option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य सेवाओं पर निम्नलिखित कार्यक्रमों में से कौन सा भारतीय स्कूलों में चलाए जा रहे हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम। यानी कि स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम यानी कि स्कूल हेल्थ प्रोग्रामिंग, जो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत भारतीय स्कूलों में क्रियान्वित एक स्वास्थ्य सेवा है। इसके तहत स्कूल जाने वाले युवा बच्चों के बीच प्रचलित सामान्य बीमारियों से बचाव व उपचार हेतु बुनियादी चिकित्सा किट प्रदान किया जाता है तथा पोषण व स्वास्थ्य देखभाल से संबंधित अन्य सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य निर्धारित करना है। क्या? शारीरिक विकास की मानसिक विकास की सर्वांगीण विकास की खेलकूद में भाग लेना। तो दोस्तों यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सर्वांगीण विकास, ये तीनों ऑप्शन हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षक प्रशिक्षण का विचार कहाँ से भारत में आया? तो शारीरिक शिक्षा के शिक्षक परीक्षण का विचार कहाँ से आया? तो इंग्लैंड से आया। ठीक है, इंग्लैंड से आया। शारीरिक शिक्षा प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ाया जाने वाला एक पाठ्यक्रम है। इस शिक्षा से तात्पर्य उन प्रक्रियाओं से है जो मनुष्य के शारीरिक विकास तथा उसके कार्यों के समुचित संपादन में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी स्तरों पर बच्चों के इष्टतम विकास के लिए शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों का कार्यक्रम कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों सभी स्तरों पर इष्टतम विकास के लिए शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों का कार्यक्रम कैसा होना चाहिए? संतुलित होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, शारीरिक शिक्षा की संपूर्ण व्यक्तित्व तथा उसकी शारीरिक प्रक्रियाओं द्वारा उसके शरीर, मन एवं आत्मा के पूर्ण रूपेण विकास में सहायता करती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए मुझे कमेंट में जरूर बताइए, मुझे, मैं उसे पूरा करने की जरूर कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, मुझे एक नया मोटिवेशन मिले जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।